हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार बच्चों। आज की क्लास में हम लोग स्टडी करने वाले हैं यूज ऑफ रिलेटिव प्रोनाउंस। क्या स्टडी करेंगे? Use of relative pronoun. इससे पहले की क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था कि रिलेटिव प्रोनाउन क्या होता है, एंटीसीडेंट क्या होता है, इन सारी चीज़ों के बारे में हमने स्टडी किया था। गाइज आज की क्लास में हम लोग स्टडी करेंगे यूज ऑफ रिलेटिव प्रोनाउन, यानी कि जो रिलेटिव प्रोनाउंस हैं इनका यूज कैसे और कहां पर किया जाता है। चलिए हम लोग सबसे पहले देखते हैं हु का प्रयोग। हम लोग देखेंगे हु का प्रयोग किस केस में और कहां पर किया, किसके लिए किया जाता है। तो आप लोग देखिए, अगर हम लोग नॉमिनेटिव केस की बात करें तो नॉमिनेटिव केस में हु का प्रयोग होता है। हु का प्रयोग मानव के लिए होता है, जैसे कोई व्यक्ति है, कोई मनुष्य है, तो उसके लिए हु का प्रयोग होता है। किस केस में? नॉमिनेटिव केस में। नॉमिनेटिव केस में हु का प्रयोग मानव के लिए होता है, गॉड भगवान के लिए होता है, गॉड्स देवताओं के लिए होता है, फेरीज जो परियां होती हैं, परियों के लिए भी हु का प्रयोग नॉमिनेटिव केस में होता है। अगर हम लोग बात करें पालतू जानवरों की, तो आप लोगों को पता होगा कि जो जानवर होते हैं, जो जानवर होते हैं, जो छोटे बच्चे होते हैं, न्यूटर जेंडर के अंतर्गत जाते हैं। तो जानवर किस कैटेगरी के अंतर्गत जाता है? न्यूटर जेंडर के। लेकिन जब पालतू जानवर होता है तो इसको हम लोग पर्सोनिफाई करते हैं, यानी कि इसका मानवीकरण करते हैं। तो इस केस में पालतू जानवरों के केस में, पालतू जानवरों के लिए नॉमिनेटिव केस में हु का प्रयोग होता है। अगर हम लोग ऑब्जेक्टिव केस की बात करें तो ऑब्जेक्टिव केस में किसका प्रयोग होता है? हुम का प्रयोग होता है। किसका? हुम का। और इसका हिंदी मीनिंग होता है किसको। मानव के लिए होता है, गॉड और गॉड्स के लिए होता है, फेरीज के लिए होता है, और अगर पालतू जानवर है तो पालतू जानवरों के लिए भी हुम का प्रयोग ऑब्जेक्टिव केस में होता है। अगर हम लोग नेक्स्ट बात करें यानी कि पोसेसिव केस में, तो हुज का प्रयोग किसका? हुज का प्रयोग, हुज का प्रयोग पोसेसिव केस में किसका के अर्थ में होता है। किस अर्थ में? किसका के अर्थ में होता है। इसका प्रयोग मानव के लिए होता है, जानियों, जानवरों एवं निर्जीव पदार्थ के लिए होता है। चलिए अब हम लोग इसके एग्जाम्पल्स को देखते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे हु के एग्जाम्पल को। तो यहाँ पर जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे लिखा है एग्जाम्पल्स फॉर हु। चलिए चलिए हम लोग देखते हैं एग्जाम्पल्स। तो एग्जाम्पल्स क्या कह रहा है?
The man who is standing here is my uncle. तो यहाँ पर आप लोग देखिए, ये जो हु है, हु का प्रयोग किस केस में हुआ है? तो देखिए, हु का प्रयोग यहाँ पर नॉमिनेटिव केस में हुआ है। किस केस में हुआ है? नॉमिनेटिव केस में, यानी कि यहाँ पर हु कौन सा काम कर रहा है? सब्जेक्ट का। देखिए यहाँ पे वर्ब है, मेन वर्ब है, यहाँ पे मेन वर्ब है और यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब है। तो इस वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में यहाँ पर किसका यूज हुआ है? हु का प्रयोग हुआ है। अगर हम लोग इसका यूज कुछ इस तरीके से करें जैसे यहाँ पर दिया है, the man whom is standing here is my uncle. तो यहाँ पर हमें जरूरत किसकी है? इस वर्ब के सब्जेक्ट की जरूरत है, जरूरत है। और हमें पता है क्या कि वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में अगर हमें रिलेटिव प्रोनाउन का यूज करना पड़ रहा है तो हु का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? हु का प्रयोग करते हैं वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में। तो इसलिए एक एग्जाम्पल क्या है? इनकरेक्ट है। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। देखिए, the man which is standing here is my uncle. अब आप लोग यहां पर देखिए, हमको पता है कि जो व्हिच होता है, व्हिच का प्रयोग किसके लिए होता है? ये जो व्हिच है, व्हिच का प्रयोग जानवरों तथा निर्जीव पदार्थों के लिए होता है। अब जैसे कोई जानवर है या फिर कोई निर्जीव पदार्थ है तो इसके लिए नॉमिनेटिव और ऑब्जेक्टिव केस में होता है। आप लोग व्हिच का प्रयोग समझ लीजिए। व्हिच का प्रयोग मानव के लिए नहीं होता है। व्हिच का प्रयोग, अब जैसे कोई एनिमल है, कोई एनिमल है या फिर कोई निर्जीव पदार्थ है, यानी कि नॉन लिविंग थिंग है कोई, तो उस नॉन लिविंग थिंग के लिए सब्जेक्टिव केस में यानी कि नॉमिनेटिव केस अथवा ऑब्जेक्टिव केस में होता है। व्हिच का प्रयोग एनिमल के लिए, नॉन लिविंग थिंग्स के लिए नॉमिनेटिव केस अथवा ऑब्जेक्टिव केस में होता है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। तो इसलिए इस सेंटेंस में क्या है, व्हिच का प्रयोग हुआ है, तो सेंटेंस कैसा है, इनकरेक्ट है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। वी वर्शिप गॉड, हम भगवान की पूजा करते हैं। Who is the creator of the world, जो इस संसार के क्या है, विधाता हैं, संसार को बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास वर्ब है, और इस वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में, इस वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में किसका यूज हुआ है? हु का प्रयोग हुआ है। और अभी हमने सीखा कि जो गॉड होता है, गॉड के लिए अगर हमें नॉमिनेटिव केस के प्रोनाउन की जरूरत पड़ रही है, अगर हमें relativepronoun की जरूरत पड़ रही है तो किसका यूज होता है? हु का प्रयोग होता है। इसलिए सेंटेंस क्या है? करेक्ट है। यहां पर देखिए, we worship God whom is the creator of the world. अब हुम का प्रयोग तो हमने सीखा कि मानव के लिए होता है, लेकिन हमें यहाँ पर किस केस में जरूरत पड़ रही है? यहाँ पर हमें जरूरत पड़ रही है सब्जेक्टिव नॉमिनेटिव केस की। किसकी? तो नॉमिनेटिव केस। और नॉमिनेटिव केस में किसका यूज होता है? नॉमिनेटिव केस में हु का प्रयोग होता है, ना कि हुम का। हुम का प्रयोग किस केस में होता है? ऑब्जेक्टिव केस में। तो यहां पर हुम का प्रयोग क्या है? इनकरेक्ट है। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। We worship God, we worship God which is the creator of the world. तो यहां पर क्या है आप लोग देखिए, व्हिच का प्रयोग क्या सही है? नहीं सही है। यहां पर किसका प्रयोग होगा? हु का प्रयोग। व्हिच का प्रयोग किसके लिए होता है? व्हिच का प्रयोग जैसे कोई निर्जीव पदार्थ है, यानी कि कोई नॉन लिविंग थिंग है या फिर कोई जानवर है, तो इसके लिए नॉमिनेटिव केस अथवा ऑब्जेक्टिव केस में होता है। तो यहाँ पर व्हिच का प्रयोग नहीं होगा। किसका प्रयोग होगा? हु का प्रयोग होगा। और हु का प्रयोग करने के बाद सेंटेंस क्या हो जाए? करेक्ट। तो चलिए यहाँ पर कुछ नोट पॉइंट दिए गए हैं, आप लोग इन नोट पॉइंट को समझिए। नोट पॉइंट क्या दिया है? हु के बदले, यानी कि अगर हमें कहीं पर हु की जरूरत पड़ रही है तो हु के बदले हुम का प्रयोग नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि हु का प्रयोग नॉमिनेटिव केस में होता है, नॉमिनेटिव केस में होता है, और हुम का प्रयोग किस केस में होता है? ऑब्जेक्टिव केस में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हु का प्रयोग नॉमिनेटिव केस के प्रोनाउन के बदले होता है। अब आप लोग बताइए नॉमिनेटिव केस का प्रोनाउन क्या होता है? जैसे आई है, बी है, यू है, ही है, दे है। तो एक ऐसे प्रोनाउन होते हैं नॉमिनेटिव केस के प्रोनाउन के जैसा ही होता है। जैसे आई हो गया, बी हो गया, यू, You, he, दे। अब ये जो हु है, हु का प्रयोग नॉमिनेट के, नॉमिनेटिव केस के प्रोनाउन के बदले होता है, यानी कि नॉमिनेटिव केस के प्रोनाउन के समान होता है। अब नॉमिनेटिव केस के प्रोनाउन क्या होते हैं? जैसे आई है, बी है, यू है, ही है, दे है। जिस तरीके से हम लोग इसका यूज करते हैं उसी तरीके से हु का भी प्रयोग होता है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट देखिए, हम लोग एग्जाम्पल देखेंगे किसके लिए, हुज के लिए। हुज का प्रयोग सबसे पहले आप लोग चलिए, हमने अब तक हु के एग्जाम्पल्स के बारे में स्टडी किया, अब हम लोग होम के बारे में स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले देखिए, ये जो हु है, हु के बदले व्हिच का प्रयोग नहीं होता है, क्योंकि अभी हमने सीखा ये जो व्हिच होता है, व्हिच का प्रयोग जैसे कोई जानवर है, जानवर के लिए होता है, जानवर है जानवर के लिए होता है, और कोई अगर नॉन लिविंग थिंग है, नॉन लिविंग थिंग का मतलब जैसे कि अगर कोई ऐसी चीज़ है जो निर्जीव है तो उसके लिए व्हिच का प्रयोग होता है। और किस केस में होता है? नॉमिनेटिव केस में होता है अथवा ऑब्जेक्टिव केस में होता है। तो इसलिए हु के बदले व्हिच का प्रयोग नहीं हो सकता है, आप लोग समझ सकते हैं। तो चलिए हम लोग एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल हम लोग किसके लिए देखेंगे? होम के लिए। तो सबसे पहले आप लोग बताइए होम का प्रयोग किसके लिए हम लोग करते हैं? होम का प्रयोग मानव के लिए होता है, पहली बात। और दूसरी बात, जैसे भगवान है, जैसे गॉड है, अभी हमने सीखा जैसे गॉड है, गॉड्स है, और जो फेरीज होती हैं, जो परियां होती हैं, इनके लिए किसका यूज होता है? होम का प्रयोग होता है। और किस केस में होता है? और जैसे अगर हमारे पास कोई पालतू जानवर है और जब हम लोग पालतू जानवर को पर्सोनिफाई करते हैं, यानी कि उसको ह्यूमन की नज़र से देखते हैं, देखते हैं इस तरीके से देखते हैं कि उसमें जैसे हम लोग कहते हैं ना, चिंकू मिंकू अपने कुत्ते को कह के बुलाते हैं, तो जब हम लोग उसको पर्सोनिफाई करते हैं पालतू जानवरों को, तो इस केस में अगर हमें ऑब्जेक्टिव केस की जरूरत पड़ रही है तो ऑब्जेक्टिव केस में उसके लिए किसका प्रयोग करते हैं? हुम का प्रयोग करते हैं।
चलिए हम लोग एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल क्या है? This is the girl, this is the girl whom I love. ये वही लड़की है, कौन? जिसको मैं प्यार करता हूं। whom I love, जिसे मैं प्यार करता हूं। अब यहां पर देखिए ये जो whom का प्रयोग किस तरीके से हुआ है, तो यहां पर समझिए, this is the girl whom I love. अब आई क्या काम कर रहा है आप लोग बताइए? सब्जेक्ट का काम कर रहा है। और ए लव है क्या? लव एक वर्ब है और इस लव नाम की वर्ब को चाहिए एक ऑब्जेक्ट। तो यहां पर whom इस लव नाम की वर्ब के लिए किसका काम कर रहा है? ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। किसका काम कर रहा है? ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। चलिए अब हम लोग यहां पर देखिए, this is the girl which I love. अब यहां पर आप लोग देखते ही इसको रॉन्ग कर देना, क्यों क्यों गलत है आप लोग बताइए? क्योंकि जो व्हिच होता है, व्हिच का प्रयोग मानव के लिए नहीं होता है। व्हिच का प्रयोग किसके लिए होता है? जानवर के लिए, नॉन लिविंग थिंग्स के लिए होता है। तो इसलिए ये सेंटेंस क्या है? इनकरेक्ट है। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है? This is the Lord Krishna, this is the Lord Krishna whom I worship. अब यहां पर देखिए whom का प्रयोग किस रूप में हुआ है? ए क्या है? सब्जेक्ट है। ए क्या है? वर्ब है। और इस वर्ब को चाहिए क्या? ऑब्जेक्ट। तो यहां पर whom किस तरीके से काम कर रहा है? ऑब्जेक्ट की तरह काम कर रहा है। यानी कि वर्शिप यहाँ पे जो वर्ब है इसके लिए whom object का काम कर रहा है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है? This is the Lord Krishna which I worship. तो यहाँ पर व्हिच का प्रयोग क्या है? गलत है। व्हिच के स्थान पर क्या होगा? whom। क्योंकि जो व्हिच है, व्हिच है, व्हिच का प्रयोग जानवरों के लिए होता है, नॉन लिविंग थिंग के लिए होता है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है? This is the dog whom I love very much. तो यहां पर देखिए डॉग है ना, ये जो whom है इसका एंटीसीडेंट क्या है? ये the dog है। और हमें पता है डॉग के लिए किसका यूज होता है, जानवरों के लिए किसका यूज होता है?
व्हिच का प्रयोग होता है। लेकिन यहाँ पर ये जो डॉग है इसको किस तरीके से देखा जा रहा है, इसको पर्सोनिफाई किया जा रहा है। तो जब जानवरों को पर्सोनिफाई किया जाता है तो इसलिए क्या होता है, ऑब्जेक्टिव केस में हुम का प्रयोग होता है। इस केस में जब जानवरों को पर्सोनिफाई किया जाता है तो ऑब्जेक्टिव केस के रूप में किसका प्रयोग होता है, हुम का। तो यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट ए है, ए वर्ब है, तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट मिसिंग है, तो इस वर्ब नाम की ऑब्जेक्ट के लिए किसका प्रयोग किया गया, हुम का। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। This is the dog that I love very much. तो यहाँ पर किसका यूज होगा, यहाँ पर यूज होगा हुम का। तो ये सेंटेंस कैसा है, इनकरेक्ट है। चलिए अब हम लोग इससे संबंधित कुछ नोट पॉइंट पर ध्यान देते हैं। समझिए, जो हुम होता है, हुम के बदले हु का प्रयोग ही ज्यादा प्रचलित है। हुम के बदले हु का प्रयोग ज्यादा ही प्रचलित है। नेक्स्ट हमारे पास नोट पॉइंट क्या है, हुम का प्रयोग ऑब्जेक्टिव केस के प्रोनाउन, किस केस के प्रोनाउन, ऑब्जेक्टिव केस के प्रोनाउन, हुम का प्रयोग ऑब्जेक्टिव केस के प्रोनाउन के समान होता है। अब आप लोग बताइए ऑब्जेक्टिव केस का प्रोनाउन क्या होता है। जैसे मी हो गया, यू हो गया, यू हो गया, अस हो गया, हिम हो गया, हर हो गया, देम हो गया। जिस तरीके से हम लोग इसका यूज करते हैं ना ऑब्जेक्टिव केस में, उसी तरीके से ऑब्जेक्टिव केस में हुम का भी प्रयोग होता है। इस बात को आप लोग ध्यान में रखिएगा। और एक बात और ध्यान में रखने वाली क्या है कि हुम के ठीक बाद वर्ब का प्रयोग नहीं होता है, इसके बाद सब्जेक्ट का यूज होता है। इस बात को आप लोग ध्यान में रखिएगा। अगर आप लोग किसी भी एग्जाम्स में बैठ रहे हो तो उसमें एरर स्पॉटिंग यानी कि एरर वाले क्वेश्चंस आते हैं, जिसमें आपको सेंटेंस को देखना रहता है कहाँ पे एरर होता है। तो अगर हुम के ठीक बाद वर्ब का प्रयोग हो रहा है तो सेंटेंस कैसा हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा।
चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है point number three. Point number three क्या कह रहा है? अब जैसे जो प्रीपोजिशन है, जैसे प्रीपोजिशन है तो प्रीपोजिशन के बाद होम का प्रयोग होता है। होम का प्रयोग क्यों? तो आप लोग समझिए, जो प्रीपोजिशन होती है, प्रीपोजिशन के बाद हमेशा किसका प्रयोग होता है? ऑब्जेक्ट का प्रयोग होता है। ये बात आप लोग एकदम जहन में उतार लीजिए, इस बात को आप लोग गांठ बांध लीजिए कि हमेशा हमेशा प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्ट का प्रयोग होता है। और relativepronoun में ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्टिव केस में किसका यूज होता है? होम का प्रयोग होता है। तो इसलिए जो होम होता है, होम का प्रयोग प्रीपोजिशन के बाद होता है। चलिए इसको समझिए। He is the man whom Deepak Babu lives. अब आप लोग यहां पर समझिए, इसमें क्या हो रहा है देखिए, he is the man whom Deepak Babu lives. अब हुम क्या है? ऑब्जेक्ट है। तो क्या ये सेंटेंस करेक्ट है? नहीं। क्यों? सॉरी गाइज, ये सेंटेंस लिखने में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, हमने इस सेंटेंस को करेक्ट किया। आप लोग देखिए, he is the man with whom Deepak Babu lives. तो यहाँ पर देखिए विथ क्या है? विथ एक प्रीपोजिशन है। विथ क्या है? विथ एक प्रीपोजिशन है और इस विथ नाम के प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में किसका यूज हुआ है? होम का, होम का प्रयोग हुआ है। तो इसलिए सेंटेंस क्या है? करेक्ट है। अब आप लोग देखिए हमें एग्जाम्स में एरर किस तरीके से देखने को, देखने को मिलेगा। He is the man with who. अब आपको पता होना चाहिए कि विथ क्या है। विथ एक प्रीपोजिशन है। क्या है? प्रीपोजिशन है। और प्रीपोजिशन के बाद किसका प्रयोग होता है? ऑब्जेक्टिव केस के प्रोनाउन का। तो यहाँ पर हु क्या है? हु तो नॉमिनेटिव केस, केस का प्रोनाउन है। तो यहाँ पर हु का प्रयोग होने के कारण ये सेंटेंस क्या है? इनकरेक्ट है। तो सेंटेंस को हम लोग करेक्ट कैसे करेंगे? इस हु को हटा करके हुम का प्रयोग करेंगे। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है? हुम के बदले व्हिच का प्रयोग नहीं होता है। क्या हुम के बदले व्हिच का प्रयोग नहीं होता है? आप लोग इस बात को समझते रहिए। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है?
नेक्स्ट हम लोग देखेंगे एग्जाम्पल्स फॉर whose के। तो सबसे पहले आप लोग समझ लीजिए whose का प्रयोग किस केस में होता है। Whose का प्रयोग पोसेसिव केस में होता है। किस केस में होता है? पोसेसिव केस में होता है। और इसका मतलब क्या होता है?
केस में होता है, पोसेसिव केस में होता है। किसके लिए होता है? किसके लिए होता है? मानव के लिए होता है। अब जैसे कोई निर्जीव पदार्थ है, कोई जानवर है, तो उसके लिए भी हुज का प्रयोग होता है। जानवर है, कोई नॉन लिविंग थिंग है, तो इसके लिए भी किसका प्रयोग होता है? हुज का प्रयोग होता है। किस केस में? पोसेसिव केस में। तो चलिए इसको हम लोग समझते हैं। दिस इज द बॉय, क्या है? This is the boy whose brother lives in Patna. तो आप लोग देखिए, whose brother lives in Patna, जिसका भाई पटना में रहता है। किसका भाई? इस बॉय का। ये वही लड़का है जिसका भाई पटना में रहता है। तो यहाँ पर देखिए, whose ब्रदर, जिसका भाई, लिव्स इन पटना, पटना में रहता है। तो हुज का प्रयोग किस केस में हुआ है? पोसेसिव केस में हुआ है। पोसेसिव केस में हुआ है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है, this is the boy whom which are who. अगर हुज के स्थान पर हुम का यूज किया जा रहा है तब सेंटेंस कैसा होगा? इनकरेक्ट होगा। अगर व्हिच का प्रयोग किया जा रहा है तब भी सेंटेंस इनकरेक्ट होगा। अगर हु का प्रयोग किया जा रहा है तब भी सेंटेंस क्या होगा? इनकरेक्ट होगा। तो इन बातों का भी आप लोगों को ध्यान रखना होगा। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है? दिस इज द डॉग, यह वही कुत्ता है, whose नेम इज टॉमी, जिसका नाम क्या है? टॉमी है। तो इसका प्रयोग किस केस में किया गया, किया जा रहा है? पोसेसिव केस में। और किसके लिए हो रहा है? द डॉग के लिए हो रहा है। तो अभी हमने सीखा कि जो हुज होता है, हुज का प्रयोग पोसेसिव केस में मानव के लिए होता है, जानवरों के लिए होता है, तथा जो नॉन लिविंग थिंग्स होती हैं इनके लिए भी होता है। अब अगर यहीं पर इस तरीके से यूज कर दे रहा है, this is the dog, whom का यूज कर दे रहा है, व्हिच का यूज कर दे रहा है, या फिर हु का यूज कर दे रहा है, तो सेंटेंस क्या हो जाएगा? इनकरेक्ट। क्योंकि हमें ज़रूरत है पोसेसिव केस की और ये हमें ऑब्जेक्टिव केस की यहाँ पे हमें ऑब्जेक्टिव केस दे रखा है, यहाँ पर भी हमें नॉमिनेटिव और ऑब्जेक्टिव केस दे रखा है, हु नॉमिनेटिव केस है ही। तो हमें जिस केस की ज़रूरत होगी हम लोग उसी केस का यूज़ करते हैं। तो चलिए इसको हम लोग इसके कुछ नोट पॉइंट्स इनको समझते हैं। हुज के बदले हुम, which are who का प्रयोग नहीं होता है, ये बात आप लोग ध्यान से समझ लीजिएगा। हुज के बदले हुम, which are who का प्रयोग नहीं होता है। चलिए अब हम लोग व्हिच के प्रयोग को सीखते हैं। रूल नंबर टू है, जो व्हिच है, व्हिच का प्रयोग जानवरों तथा निर्जीव पदार्थों के लिए होता है। किसके लिए होता है? जानवरों तथा निर्जीव पदार्थों के लिए होता है। पदार्थों के लिए होता है। किस केस में होता है? नॉमिनेटिव केस में होता है। ऑब्जेक्टिव केस के प्रोनाउन के रूप में होता है। नॉमिनेटिव केस के प्रोनाउन की तरह तथा ऑब्जेक्टिव केस के प्रोनाउन के रूप में होता है। चलिए अब हम लोग समझते हैं। The dog which is black is mine. The dog वह कुत्ता, which is black जो काला है, क्या है? Is mine मेरा है। तो यहाँ पर देखिए व्हिच का प्रयोग किस केस में हो रहा है? नॉमिनेटिव केस में। किस केस में हो रहा है? नॉमिनेटिव केस में। और किसके लिए हो रहा है? जानवर के लिए हो रहा है। The dog के लिए व्हिच का प्रयोग हो रहा है, the dog के लिए हो रहा है। तो सेंटेंस कैसा है? करेक्ट है। यहाँ पर देखिए the dog who or whom is black is mine, तो सेंटेंस कैसा हो जाएगा? इनकरेक्ट। इनकरेक्ट क्यों? क्योंकि जो हु और हुम होता है उसका यूज जानवरों के लिए नहीं होता है। अगर होता भी है तो पर्सोनिफिकेशन के केस में होता है बस। तो यहाँ पे the dog है तो इसलिए यहाँ पर व्हिच का प्रयोग होना चाहिए, जो कि ऐसा नहीं किया है, तो इसलिए सेंटेंस कैसा हो गया? इनकरेक्ट। यहाँ पर देखिए this is the car which I have bought, जिसको मैंने खरीदा है, is red, कैसी है? लाल है। तो यहाँ पर व्हिच का प्रयोग क्या सही है? हाँ, क्योंकि किसके लिए किया जा रहा है? निर्जीव थिंग्स के लिए, नॉन लिविंग थिंग्स के लिए किया जा रहा है, तो इसलिए यहाँ पर व्हिच का प्रयोग कैसा है? करेक्ट है। इसको देखिए, this is the car who और whom I bought is red. तो यहाँ पर देखिए the antecedent क्या है? The car, और the car के लिए हु और हुम का प्रयोग नहीं होता है। किसका प्रयोग होता है? व्हिच का प्रयोग होता है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं।
यहाँ पे एक नोट पॉइंट है, आप इसको समझ लीजिए। व्हिच के बदले हु का प्रयोग नहीं होता है, व्हिच के बदले हु का प्रयोग नहीं होता है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट रूल को देखते हैं। नेक्स्ट रूल क्या है? किसी क्लॉज के लिए, अब जैसे कोई क्लॉज है, किसी क्लॉज के लिए relativepronouns व्हिच का प्रयोग होता है। जैसे कोई क्लॉज है और उस क्लॉज के लिए हमें relativepronouns की जरूरत पड़ रही है, तो इस केस में व्हिच का प्रयोग होता है, ना कि who, whom और दैट का। इसको आप लोग एग्जाम्पल के माध्यम से समझिए। She has obtained 80% of marks which proves, जो प्रूव्स करता है, क्या प्रूव्स करता है? She is intelligent. तो यहाँ पर जो क्लॉज है, कौन सा क्लॉज? तो यहाँ पर which proves, जो प्रूव करता है, क्या?